तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे मंडे नाइट रॉ की प्रीव्यू से। तो कल होने वाला है एक और brand new episode Monday Night Raw का, एंड कल के लिए WWE ने क्या क्या ऑफिशियली कंफर्म करा है वो देख लेते हैं। सिंगल मैचेस अभी तक अनाउंस हुए भाई, एक तो ब्रॉन ब्रेकर वर्सेज इलिया ड्रैगनो का मैच होने वाला है, एंड इससे इंटरनेट के ऊपर बहुत सारे लोगों की होप से लोगों को लगता है कि ये बेस्ट मैच हो सकता है मंडे नाइट रॉ का। तो अभी के हिसाब से भाई इसके ऊपर बहुत सारी नजरें होने वाली हैं। WWE ने इस मैच को कंफर्म करा है। इसके बाद कंफर्म करा गया है लायरा वेलकायरिया वर्सेज इयो स्काई का मैच। ये भी एक अच्छा मैच होगा, लोग इसके लिए भी एक्साइटेड हैं। आजकल मैं देख रहा हूँ कि लोगों को स्टोरी लाइन से ज़्यादा मतलब नहीं है ट्विटर पे, रेसलिंग रेसलिंग बस करे जा रहे हैं। तो ये दोनों मैचेस भाई रेसलिंग के मामले में अच्छे हो सकते हैं। उसके बाद सेमी ज़ेन वर्सेज ओटिस का सिंगल्स मैच होगा, एंड यहाँ पे इस वाले मैच के अंदर आपको प्रॉपर स्टोरी अनफोल्ड होते हुए दिखेगी। चैड गेबल की इन्वॉल्वमेंट हंड्रेड परसेंट होने वाली है, एंड यहाँ पे वापस से ओटिस चैड गेबल के बीच में कुछ कुछ हमें देखने को मिल सकता है। बाय the way guys, ये वाला मंडे नाइट रॉ का एपिसोड आखिरी एपिसोड होने वाला है क्लैश एट the castle से पहले, तो हो सकता है WWE थोड़ी सी लिमिट्स क्रॉस करेगी, हो सकता है हाइप बनाने के लिए WWE ओवर the limit जाए, तो आप देखना जरूर से कल ये आने वाला एपिसोड। अभी के हिसाब से ये कुछ है मंडे नाइट रॉ की प्रीव्यू। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Ricochet को लेकर। तो भाई Ricochet को लेकर बहुत सारी अपडेट्स निकल के सामने आ रही है। जैसे ये न्यूज़ ब्रेक हुई कि भाई वो WWE छोड़ के जाने वाले हैं या जा सकते हैं, तब से भाई इंटरनेट पे Ricochet ही Ricochet छाए हुए हैं। कभी समंथा एरविन को लेके तो कभी AEW में जाएंगे या नहीं इसको लेके। अभी फाइटफुल की अपडेट निकल के सामने आई है, एंड फाइटफुल का कहना है कि जो Ricochet हैं भाई वो NJPW में भी जा सकते हैं, because NJPW भी काफ़ी इंटरेस्टेड है उनको साइन करने के लिए, यानी कि NJPW वाले भी कोशिश करने वाले हैं Ricochet को अप्रोच करने की। लेकिन अभी WWE के साथ क्या है लेटेस्ट स्टेटस, इसको लेके अपडेट है मेल्टजर की तरफ से, आप देख सकते हो Dave Meltzer on Ricochet leaving WWE। Wrestling Observer Radio में मेल्टजर कहते हैं he is leaving most likely, it's not like official official. Sunday morning it was he was up in the air, not signed the contract. WWE had been kind of, I guess, working with the idea he was leaving. That did have ideas for him in case he stayed. They may write him out on TV this week, but I was told Sunday afternoon that he did in fact make his decision. But what his decision is, that I don't know. But I think most people have him leaving. I think that's the safest best of the two. I can't say 100%. तो कहते हैं मेल्टजर कि मोस्ट लाइकली Ricochet लीव कर रहा है WWE को। हालांकि ये चीज़ अभी ऑफिशियल रूप से ऑफिशियल नहीं है, लेकिन संडे मॉर्निंग के हिसाब से इन्होंने जो सुना था उसके अकॉर्डिंग अभी तक Ricochet ने WWE के साथ नई डील साइन नहीं करी है, यानी कि अभी उनका status up in the air है। WWE जो है भाई कहीं ना कहीं गेस करके बैठी है कि Ricochet कंपनी छोड़ के जाने वाले हैं, लेकिन WWE के पास उस सिचुएशन के लिए भी आइडियाज़ हैं कि अगर Ricochet WWE के अंदर रह जाते हैं तो then क्या करना है। कहने का मतलब है WWE बाद का भी सोच के रख रही है, अभी का भी सोच के रख रही है, दोनों तरफ से देख रहे हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हैं कि वो छोड़ के जा रहे हैं कंपनी, इसलिए मोस्ट लाइकली WWE इसी हफ्ते उनको टेलीविजन से ऑफ दे देगी, यानी कि वो टेलीविजन से हट जाएंगे, ब्रॉन ब्रेकर उनको हटाने वाले हैं, ये सुनने में आ रहा है। ऑल्सो इन्होंने ये भी बताया कि Ricochet ने शायद से मोस्ट लाइकली अपना डिसीजन ले लिया है, तो अगर इन्होंने डील साइन नहीं करी है एंड डिसीजन ले लिया है तो यही डिसीजन होगा उनका।
साथ में बताते हैं कि इतना कुछ ज़्यादा मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन जो जितने अलग अलग सोर्सेज कह रहे हैं अगर उन सबको लेके चले सो I think yes ये सेफेस्ट बेट है ये बोलने के लिए कि हाँ भाई Ricochet कंपनी छोड़ के जा रहे हैं। हालांकि फिर ये कहते हैं कि हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, यानी कि कल तक जो ये कह रहे थे कि अभी तक status up in the air है, अभी भी वही कह रहे हैं, लेकिन अब थोड़ा अनश्योर होकर कह रहे हैं। तो ये कुछ Ricochet को लेके लेटेस्ट अपडेट है। अभी वो जा ही रहे हैं भाई मेरे अकॉर्डिंग, because will Ospreay ने उनको इन्वाइट करा था एंड उसके बाद से ये सब सुनने को मिला है, तो मैं तो श्योर हूँ कि ये छोड़ के जा रहे हैं। बाकी एनजेपीडब्ल्यू भी इंटरेस्टेड है, एईडब्ल्यू भी इंटरेस्टेड है, तो एक बिग मनी डील इनको मिल सकती है, ऑफर कर सकते हैं दोनों प्रमोशंस वाले। सो let's see क्या होता है। अभी के हिसाब से भाई इनको लेके ये कुछ अपडेट निकल के सामने आ रही है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है oba femi को लेके। oba femi को लेके भाई, गलत फहमी को लेके नहीं। तो oba femi भाई WWE के साथ अभी बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं, एनएक्सटी के अंदर है। आज इनका मैच भी था Oba Femi versus Wes Lee versus Joey Coffey, and ये वाला मैच जो था वो एनएक्सटी नॉर्थ अमेरिकन चैंपियनशिप के लिए था। लोग भाई काफ़ी ज़्यादा खुश है oba femi से एंड अपडेट निकल के सामने आ रही है कि WWE भी बैक स्टेज काफ़ी ज़्यादा ही सेटिस्फाइड है इनके वर्क से, यानी कि बहुत ही जल्दी, बहुत ही जल्दी मतलब बहुत ही जल्दी ये मेन रोस्टर पे भी आ सकते हैं। लेकिन उसमें फिर दिक्कत है कि इनको अपनी NXT North American title drop करनी पड़ेगी, लेकिन अगर वो ड्रॉप नहीं करेंगे तो भाई उनकी रेन लंबी हो जाएगी, यानी कि oba femi में WWE अपना फ्यूचर देख रही है एंड अगर उनको तुरंत मेन रोस्टर पे लाना है तो वो तुरंत अपनी टाइटल ड्रॉप करेंगे, लेकिन अगर आपको तुरंत टाइटल ड्रॉप करते हुए नहीं दिखते हैं तो समझ जाओ इनकी रेन एक लंबी रेन हो सकती है। oba femi में भाई I think सब कुछ है, कंप्लीट पैकेज है, ऐसा देखने को मिलता है। इन रिंग वर्क बहुत ज़बरदस्त है, टॉप टियर है, प्रोमो वर्क भी टॉप टियर है, एक कंप्लीट पैकेज जिसको आप कह सकते हो वो है oba femi. अगर मैं अभी इसको मेन रोस्टर के किसी सुपरस्टार से कंपेयर करूं oba femi को, तो मैं शायद कम, इनको कंपेयर करूंगा जेकब फाटू से। हालांकि अभी जेकब फाटू नहीं आए लेकिन वो मेन रोस्टर में ही आएंगे। उनको भी लेके यही सुनने को मिलता है कि भाई वो इन रिंग एक्शन में काफ़ी बेटर करते हैं सब कुछ, उसके बाद प्रोमो वर्क भी उनका काफ़ी अच्छा है एंड सेम बात है oba femi को भी लेके, तो एनएक्सटी के अंदर भी बहुत अच्छा कर रहे हैं। आज एनएक्सटी बैटल ग्राउंड में इन्होंने बहुत अच्छा कंपीट भी करा, बहुत अच्छा मैच था, टाइटल अपनी रिटेन करी एंड अभी एक लंबे रेन की तरफ जा सकते हैं। अगर लंबे रेन की तरफ नहीं जाते हैं तो मेन रोस्टर पे भी जल्दी देखने को मिल सकते हैं, यानी कि बैक स्टेज ह्यूज अप्रिसिएशन है oba femi को लेके। तो भाई एक बहुत अच्छी न्यूज़ है, एक उभरता हुआ सितारा WWE को मिल रहा है शॉन माइकल्स के रेज्यूमे के अंदर। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि bayley को लेके। तो भाई bayley ने बताया कि वो शायद अभी भी आगे जाके फेस कर सकती हैं sasha banks को, यानी उनको अभी भी होप है कि वो sasha banks को फेस कर सकती हैं। कुछ मैं बता देता हूँ इनके इंटरव्यू से पोर्शन, बाकी आप समझ जाना, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा हिंदी में। कहती हैं in my dreams it does happen but you know time is ticking, but never say never. I hate saying never say never, and everybody says they hate saying never say never, but they always say never say never. Wrestling is so crazy. I've been thinking about that lately, how wild this world is, and I could see it happening someday, you know, if she wants, but it could be 10 years from now And it could still be special. तो कहना है bayley का कि ये अपने सपनों में इस मैच को देखती हैं। किस मैच को? Bayley versus Sasha Banks at WrestleMania. कहती हैं कि समय देखो बीतते जा रहा, मुझे नहीं पता कि साशा क्या चाहती है, लेकिन मैं ये चाहती हूँ एंड मुझे बिलीव है कि आगे जाके ये चीज़ रेसलमेनिया में होगी। मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि ये चीज़ आज नहीं होगी तो कल होगी, कल नहीं तो परसों होगी, नहीं तो दस साल बाद भी होगी, लेकिन एक टाइम पे होगी। I believe भाई अगर दस साल बाद Bayley versus Sasha Banks WrestleMania में होगा तो एक बहुत मेजर मैच होगा। इवन ये भी हो सकता है कि एक नाइट का मेन इवेंट भी बन सकता है रेसलमेनिया का। दस साल बाद ये दोनों बहुत अलग लेवल पे होंगी ना भाई, तो प्रोबेबली अभी के हिसाब से bayley को स्टिल बिलीव है कि वो आगे जाके डाउन द लाइन फेस करेंगे sasha banks को। अब वो डाउन द लाइन भले ही भाई दस साल बाद क्यों ना हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि है एक BIG BREAKING NEWS को लेके। एंड एक और न्यू BLOODLINE मेंबर कंफर्म हो चुके हैं। जेकब फाटू तो देखो साइन कर ही चुके हैं WWE के साथ। Hikuleo को लेकर अपडेट्स निकल के सामने आ रही थी, रूमर्स थे कि Hikuleo साइन कर सकते हैं WWE के साथ, चांसेस थे कि Hikuleo wwe के साथ डील साइन कर सकते हैं एंड bloodline की स्टोरी में आ सकते हैं, लेकिन अभी ये चांसेस धीरे धीरे भाई कंफर्मेशन में बदलते हुए दिख रहे हैं। बॉडी स्लैम नेट की तरफ से अपडेट निकल के सामने आई है। इनका कहना है, देख सकते हो आप लोग, Dominion was Hikuleo's final date with NJPW. कहते हैं कि इनकी फाइनल डेट भी एनजेपीडब्ल्यू के साथ डन हो चुकी है, यानी अब एनजेपीडब्ल्यू के साथ इनका कोई लेना देना नहीं है, फ्री एजेंट बन चुके हैं। After speaking to sources within the company, it's also believed that he is headed to WWE to presumably join his family in the current bloodline story. यानी कि यहाँ पे कहना है बॉडी स्लैम नेट का कि इन्होंने एनजेपीडब्ल्यू के इंसाइडर से बात करी एंड कंपनी के अंदर लोगों को लगता है कि Hikuleo wwe की तरफ जा चुके हैं एंड मोस्ट लाइकली ऐसा वो अभी अज्यूम कर रहे हैं कि ये bloodline की स्टोरी के लिए गए। एंड काफ़ी ऑब्वियस चीज़ है भाई, अगर ये गए हैं तो भाई bloodline की स्टोरी के लिए गए हैं, उनके फैमिली के ही मेंबर हैं, हाकू से रिलेशन है, हाकू के बेटे हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, इतना मैंने डिटेल में नहीं देखा, इनकी फैमिली ट्री के हैं। तो Hikuleo भाई एक टाइम पे थे वहाँ पे टामा टोंगा टोंगा लोआ के साथ एनजेपीडब्ल्यू में, एंड WWE अब इनको भी लेकर आ रही है, ये 99% कंफर्म हो चुका है। अब ये कब आएंगे वो देखना होगा। ये, ये भी हो सकता है भाई कि क्लैश एट द कैसल में आ जाए, बिकॉज आज की डेट में ये फ्री एजेंट हैं एंड ये सेम चीज़ टोंगा लोआ के साथ हुई थी, तुरंत WWE उनको लेकर आ गई थी, मतलब जैसे उनकी डील एक्सपायर हुई एनजेपीडब्ल्यू के साथ, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो वो तुरंत ही आ गए थे। तो WWE Hikuleo के साथ भी टाइम वेस्ट नहीं कर सकती है, प्रोबेबली भाई Hikuleo clash at the castle में आ जाएंगे एंड हो सकता है कि भाई Jacob Fatu Money in the Bank में मे बी जे उसो को कॉस्ट कर दें, तो ये हो सकता है। अभी देखो होता है या फिर नहीं, लेकिन ये ऑलमोस्ट कंफर्म मान के चलो आप। फिलहाल गाइस बस इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स थी, आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिलो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।